नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और आज हम जानने वाले हैं Jharkhand Combined exam के द्वारा जितने भी कोर्सेज में एडमिशन लिया जाता है, जैसे कि agriculture, veterinary, forestry, horticulture, fishery, BTech agriculture engineering और डेयरी टेक्नोलॉजी जैसे कोर्सेज में एडमिशन लिया जाता है Jharkhand Combined exam के द्वारा, जिसे कि कंडक्ट करवाती है JCEC यानी कि Jharkhand combined entrance competitive examination board. तो इन कोर्सेज में जो एडमिशन लेने के लिए Application fee होती है वो कितनी होती है, Counselling fee कितना होता है, वहीं Exam center कहाँ दिया जाता है, इन सारे विषयों पर हम बारीकी से चर्चा करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले Application fee के बारे में कि इसकी जो Application fee है वो कितनी है। तो अगर हम इसके Application fee की बात करें तो इसमें जो Application fee रखी गई है वो कैटेगरी वाइज रखी गई है। जी हाँ, अगर हम देखें एस सी, एस टी और फीमेल कैटेगरीज़ के लिए जो इसमें फ़ी रखी गई है वो पी सी एम यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ के स्टूडेंट के लिए साढ़े चार सौ रखी गई है। और वहीं पी सी बी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के स्टूडेंट के लिए भी साढ़े चार सौ रखी गई है। वहीं अगर पी सी एम बी की बात करें, वे स्टूडेंट जिन्होंने ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो की पढ़ाई की है, उनके लिए जो रखा गया है फ़ी वो रखा गया है पाँच सौ रुपये। हाँ जी हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो ट्वेल्थ में मैथ और बायोलॉजी दोनों लेके पढ़ाई करते हैं, उनका जो कोर्स होता है वो होता है पी सी एम बी के। वहीं अब बात करते हैं जनरल इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, जिसे कि हम ई डब्ल्यू एस बोलते हैं। वहीं बी सी वन और बी सी टू यानी कि O B C one, O B C two की बात करें तो उनके लिए पी सी एम में रखा गया है नौ सौ, पी सी बी में नौ सौ, वहीं P C M B student के लिए हज़ार रुपये रखा गया है। Application fee, आपको जब फॉर्म अप्लाई करना है तो ये फ़ी आपको देना होगा। कैसे देना होगा? डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू आपको पे करना होगा, तब जाके जो है आपका Application मान्य होगा। अब आगे बात कर लेते हैं कि इसमें जो Counselling fee होती है वो क्या होती है। जब आपका जो एग्ज़ाम देने के बाद जो सिलेक्शन हो जाता है उसके बाद एक काउंसलिंग होती है, उसमें जो Counselling fee लगता है वो कितना लगता है, तो उसी पर देखने वाले हैं। तो Counselling fee चलिए देख लेते हैं। इसमें जो Counselling fee रखी गई है वो रखी गई है जनरल स्टूडेंट के लिए। अगर हम बात करें जनरल ई डब्ल्यू एस, वहीं बी सी वन और बी सी टू के लिए, तो उनके लिए Application fee चार सौ रुपये है। वहीं एस सी, एस टी और फीमेल कैटेगरीज की जो जो होते हैं उनके लिए अढ़ाई सौ रुपये रखा गया है Counselling fee, और जिसके द्वारा आपको कॉलेज चुनना है। और अगर आपको कॉलेज मिल जाता है तो इसके बाद आपको जो है एक हज़ार पे करना होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अभ्यर्थियों को औपबंधिक सीट आवंटन पत्र जो है वो मिलने के बाद आपको एक हज़ार रुपये पे करना होगा अतिरिक्त आपको जो है सीट कंफर्म करवाने के लिए। अब बात करते हैं कि इसमें जो हमें जो Exam center मिलता है वो कौन सा मिलता है, कहाँ पे Exam center दिया जाता है। तो अगर हम Exam center की बात करें तो इसमें जो Exam center जो जनरली दिया जाता है वो दिया जाता है रांची। जी हाँ, इसका जो पूरे स्टेट में दिया जाता है एग्ज़ाम वो रांची दिया जाता है। अलग-अलग जो शहर है उसमें नहीं दिया जाता। जैसे बोकारो और धनबाद जैसे शहरों में इसका जो Exam center वो नहीं बनाया जाता है। ये रांची नामकुम में ही जो है इनका Exam center जनरली रांची के आसपास में ही बनाया जाता है, जिसके लिए आपको एग्ज़ाम देने के लिए रांची ही जाना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि रांची ही क्यों, तो क्योंकि इसमें जो स्टूडेंट होते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, अधिक से अधिक पाँच से दस हज़ार के करीब स्टूडेंट होते हैं, जिनके लिए कि एक ही सिटी में Exam center बनाना आसान होता है। पहले जो अगर हम एग्ज़ाम मोड की बात करें कि ऑफलाइन लिया जाता है या फिर ऑनलाइन, तो पहले जो एग्ज़ाम होती थी वो होती थी ऑफलाइन। जी हाँ दोस्तों, पहले की एग्ज़ाम होती थी ऑफलाइन, लेकिन अब जो एग्ज़ाम हो रही है कोरोना पेंडेमिक के कारण वो एग्ज़ाम हो रही है ऑनलाइन। अब की एग्ज़ाम हो रही है ऑनलाइन और ये जो लिया जाएगा कंप्यूटर बेस्ड होगा। जी हाँ, आपको कंप्यूटर से ही आपको एग्ज़ाम दिया जाएगा। टाइप की बात करें तो इसमें मल्टीपल टाइप क्वेश्चन होंगे, जिससे कि मान लीजिए आपके एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए जाएँगे आंसर को, जिसमें कि आपको सही आंसर टिक करना है और वो आपका एक नंबर मिलेगा आपको एक क्वेश्चन में। अगर आप किसी क्वेश्चन के आंसर को गलती करते हो तो आपका जो है सही वाले से ज़ीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि ज़ीरो दशमलव दो पाँच नंबर जो है वो काट लिए जाएँगे, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नंबर काट लिया जाएगा गलत करने पर। तो बहुत ही सावधानी के साथ आपको टिक करना है। तो ये जो जानकारी यह थी मैंने आपके साथ शेयर किया, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपको कुछ पूछना हो या जानकारी लेनी हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर दीजिएगा, वहाँ से हम आपको जो है वो कोशिश करेंगे कि जवाब दे दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।